गुड मॉर्निंग गाइस, मैं कक्षा ग्यारहवीं में गणित, जिसका एक चैप्टर है शंकु परिच्छेद, उसके बारे में आज हम कुछ फार्मूले और उसके बारे में जानेंगे। पहली बात है ये शंकु परिच्छेद क्या होता है। <clears throat> शंकु आपने देखा होगा, जैसे आइसक्रीम का कौन होता है उसे हम शंकु कहते हैं। परिच्छेद का मतलब है उसे अलग तरीकों से काटना, अलग-अलग तरीके से काटना। तो एक तल होता है और एक शंकु का परिच्छेदन लेते हैं, तो इस प्रकार परिच्छेद वक्र शंकु परिच्छेद कहलाता है। शंकु परिच्छेद के वक्र, तो शंकु को जब हम कई अलग-अलग तरीके से काटते हैं तो हमें एक वृत्त मिलता है, परवलय मिलता है, दीर्घवृत्त मिलता है, अति परवलय मिलता है। ये सब हमें चित्र शंकु परिच्छेद से प्राप्त होते हैं। शंकु परिच्छेद का उपयोग किसमें किया जाता है? शंकु परिच्छेद में वक्रों का अध्ययन, ग्रहों के घूर्णन, दूरदर्शी यंत्र, एंटीना निर्माण, ऑटोमोबाइल की हेडलाइट आदि में यूज किया जाता है। तो हम जानते हैं जब हम शंकु को सीधा काटते हैं तो हमें वृत्त प्राप्त होता है। हमें क्या प्राप्त होता है? वृत्त प्राप्त होता है। देखिए अभी हमने सीधा काटा है तो उसे शंकु को वृत्त प्राप्त होता है। तो वृत्त का फार्मूले हम यहाँ जानना चाहते हैं। तो देखिए वृत्त का मानक समीकरण x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, जहाँ हम जानेंगे आर क्या है, वृत्त की त्रिज्या है, एच और के क्या है, वृत्त के केंद्र हैं। तो वृत्त का केंद्र आपको दिए जाएंगे और त्रिज्या दी जाएगी, तो आप ये फार्मूला लगाओगे। दूसरा फार्मूला है वृत्त का व्यापक समीकरण। तो वृत्त का व्यापक समीकरण है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। तो यहाँ पर जी और एफ ये हैं, यहाँ वृत्त के केंद्र हैं। त्रिज्या निकालना हो तो आर बराबर under root g square plus f square minus c, ये फार्मूला लगाओगे। नेक्स्ट फार्मूला देख लीजिए। मान के चलिए यदि व्यास के सिरे दिए हों तो वृत्त का समीकरण क्या होगा। व्यास के सिरे दिए जाएं तो आपको x, x minus के x one, x, x minus के x two plus y minus y one, second bracket में वाई माइनस वाई टू बराबर जीरो। यहाँ एच कॉमा के जो हैं बिंदुपथ होते हैं, एक्स के स्थान पर एच, वाई के स्थान पर के लिखते हैं, और आपके ये वृत्त के व्यास के सिरे का फार्मूला है। नेक्स्ट देखिए इसमें यदि दो वृत्त स्पर्श करते हैं तो केंद्रों के बीच की दूरी जो है त्रिज्याओं के योग के बराबर होती है। अंतः स्पर्श करते हैं तो दूरी जो है त्रिज्याओं के अंतर के बराबर होती है।
केंद्र और त्रिज्या का जिक्र ना हो तो वृत्त का व्यापक समीकरण प्रयोग करते हैं। केंद्र और त्रिज्या का जिक्र नहीं दिया जाए तो वृत्त के व्यापक समीकरण का प्रयोग करते हैं। एक्स अक्ष पर बने अंतःखंड की लंबाई निकालने के लिए हम फार्मूला यूज करते हैं two under root G square minus C A upon पूरे के बटे ए है। वाई अक्ष पर अंतःखंड two under root F square minus C A पूरे के नीचे ए। ये हमारे वृत्त के फार्मूला हैं। अब हम जानेंगे परवलय के बारे में। तो परवलय क्या होता है? जब हम एक परवलय तल के उन सभी बिंदुओं का समुच्चय जो एक निश्चित सरल रेखा और तल के निश्चित बिंदु से समान दूरी होती है, उसे हम परवलय कहते हैं। तो जब एक शंकु को हम थोड़ा तिरछा होकर काटते हैं तो हमें एक परवलय प्राप्त होता है, लेकिन वो निश्चित दूरी होती है। तो देखिए यहाँ पर परवलय के दो चित्र बने हैं, एक एक्स अक्ष पर, एक वाई अक्ष पर। तो यहाँ दो फार्मूले होते हैं, परवलय का समीकरण वाई स्क्वायर बराबर चार ए एक्स होता है। देखिए एक्स चार ए के साथ एक्स जुड़ा है तो एक्स अक्ष की ओर मुँह खुला होगा, जो चार ए के साथ जुड़ा होगा तो ये ए क्या है, नाभि है, नाभि एक स्थिर बिंदु होता है। और ये हमारा है परवलय का समीकरण एक्स स्क्वायर बराबर चार ए वाई। तो चार ए के साथ क्या जोड़ा, वाई, तो वाई अक्ष की ओर मुँह खुला हुआ है। इसमें एक नियता होती है। तो तीसरा देखिए इसमें चित्र है, वाई स्क्वायर बराबर माइनस के चार ए एक्स, तो एक्स अक्ष की ओर खुला है लेकिन माइनस की ओर खुला हुआ है। इसमें एक्स स्क्वायर बराबर माइनस के चार ए वाई। ये हमारे चार फार्मूले हैं परवलय के। निश्चित बिंदु को परवलय की नाभि कहते हैं, निश्चित बिंदु को परवलय की नाभि कहते हैं और निश्चित रेखा को परवलय की नियता कहते हैं। तो आपकी एक रेखा खिंची है उसे निश्चित परवलय की नियता कहते हैं। तो ये परवलय के फार्मूले हैं। नेक्स्ट देखिए, मान के चलिए नाभि ब्रैकेट में H comma K P X comma Y दिया गया है। एक्स माइनस एच का whole square plus Y minus K का होल स्क्वायर बराबर नियता का समीकरण upon under root X square plus Y square, ये हम फार्मूला लगाते हैं। नाभि लंब की लंबाई के लिए परवलय में अक्ष के लंबवत नाभि से जाती हुई रेखा, तो नाभि लंब की लंबाई के लिए ए बी बराबर फोर ए का फार्मूला लगाते हैं। ये हमारे नाभि के फार्मूला, वो परवलय के फार्मूला हैं। अब दीर्घवृत्त के बारे में आते हैं।
तो दीर्घवृत्त, एक दीर्घवृत्त के तल के उन बिंदुओं का समुच्चय, एक दीर्घवृत्त जो है तल के उन बिंदुओं का समुच्चय है जिनका तल में दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का योग अचर होता है, यानी फिक्स होता है। दो स्थिर बिंदुओं से दूरी का योग फिक्स होता है। दो स्थिर बिंदुओं को दीर्घवृत्त की नाभियाँ कहते हैं। तो देखिए यहाँ एफ वन एफ टू जो है दीर्घवृत्त की नाभियाँ हैं। यहाँ से जो दो बिंदुओं हैं उनकी दूरियाँ हमेशा फिक्स होगी। P F one plus P F two, P F one plus P F two बराबर होगा Q F one plus Q F two. <clears throat> नाभियों का मध्य बिंदु केंद्र कहलाता है। तो देखिए हमारे सामने एक चित्र बना हुआ है और ए ग्रेटर देन बी है, हमेशा फिक्स रहता है, तो जिसे हम शीर्ष कहते हैं।